आज हम बात करेंगे barnyard millet के बारे में। इसको हिंदी में sanwa और jhangora बोलते हैं। इसका इंग्लिश नाम है जापानीज़ मिलेट और कभी-कभी इसको जर्मन मिलेट भी बोलते हैं और इसका साइंटिफिक नेम है Echinochloa frumentacea. Unpolished barnyard millet का कलर क्रीमिश या ऑफ वाइट होता है और polished barnyard millet white colour का होता है। Barnyard millet अल्कलाइन है, gluten free है, इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स लो है। ये ड्राउट लाइक कंडीशंस यानी कि कम पानी में ये उग सकता है, जैसे सूखा पड़ता है उसमें भी ये उग जाता है, क्योंकि इसे सिर्फ 200 से 300 लीटर पानी की ज़रूरत है एक किलो मिलेट प्रोड्यूस करने के लिए और तकरीबन 90 दिन में ये तैयार हो जाता है। Barnyard millet इस तरह से दिखता है और ये लिटिल मिलेट के जैसे ही दिखता है तकरीबन, लेकिन सिर्फ इसका जो दाना है, ग्रेन है, वो फ्लैट है दूसरे चार जो siridhanya millets हैं उनके मुकाबले, जो कि ज़्यादा राउंड हैं। तो 100 ग्राम barnyard millet में ये न्यूट्रिएंट्स हैं और कार्बोहाइड्रेट और फाइबर का इसका जो रेशियो है वो है 6.55, यानी कि 10 से कम है। और ये पाया गया है कि जिन ग्रेन्स का कार्बोहाइड्रेट और फाइबर का रेशियो 10 से कम है वो बीमारियों को ठीक करते हैं। अब हम बात करेंगे barnyard millet के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये barnyard millet जो है ये शरीर के जितने भी सॉफ्ट ऑर्गन्स हैं, जैसे liver, kidney, gall bladder, urinary bladder, pancreas, spleen, इनको बिल्कुल साफ़ कर देता है, क्लींस कर देता है, जिससे jaundice, hepatitis, liver cirrhosis, liver infections या लिवर और गॉल ब्लैडर के जो स्टोन्स हैं इनमें सब में राहत मिलती है और ये बाद में ठीक हो जाते हैं। दूसरा इसका जो बेनिफिट है वो है जो डक्टलेस ग्लैंड्स हैं उनकी ये जो एफिशिएंसी है उसको ये इंक्रीज़ करता है। तो डक्टलेस ग्लैंड्स कौन से हैं, जैसे कि पैनक्रियाज है, थायराइड है वगैरह, तो इनकी जो क्षमता है उसको ये बढ़ाता है। जिनको heart disease है और diabetes है उनके लिए barnyard millet सबसे फ़ायदेमंद मिलेट है। और इसकी वजह ये है कि barnyard millet शुगर को कम करता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और ट्राइग्लिसराइड्स को कम करता है। जिन लोगों को जॉन्डिस है, थायराइड की इश्यूज़ हैं या kidney stone या gall bladder stone है, उनके लिए ये सबसे अच्छा खाना माना जाता है। और स्वाद में barnyard millet और लिटिल मिलेट भी मीठे होते हैं और स्वीट डिश बनाने के लिए बेस्ट मिलेट है barnyard millet और उसके बाद लिटिल मिलेट। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.